पुरुष चीजें एक तरह से करते हैं, महिलाएं दूसरी तरह से टकराव होता रहेगा, क्योंकि आपको एक प्रकार की जगा चाहिए और उन्हें दूसरे प्रकार की, इसे कैसे संभालें? तो ये चीज आपको उम्र बढ़ने के साथ सीखनी होगी. नमस्कारम सद्गुरू, नई पीडी और पुरानी पीडी में आपस में आजकल बहुत मद्भेद दिखा जाता है. हम ये कैसे सुनश्चित करें कि उम्र का अनुभव और जवानी की उर्जा एक साथ काम करें? सिर्फ आजकल नहीं, इन में हमेशा से मद्भेद रहा है. नई पीडी और पुरानी पीडी, असली समस्या ये है, पुरानी पीडी ये नहीं मानती कि उनकी उम्र हो चुकी है. और नई पीडी ये सोचती है कि वो बड़े हो चुके हैं. यही पूरी समस्या है. बुड़े ये नहीं मानना चाते हैं कि वो बुड़े हैं. युवा खु उनकी जगा किसी और ने ले ली है ऐसा सिर्फ इंसान ही नहीं करते खास कर हाथियों में आप देखेंगे कि अचाना के एक युवा हाथी गुस्से में यहां वहां घूम कर चीजें उखाड़ेगा क्योंकि उसकी एक बड़े हाथी से लड़ाई हुई है वो अपनी जगा नहीं छोड़ रहा था तो ये छोटा हाथी लड़ना चाता था पर लड़ने की ताकत नहीं थी इसलिए तबाही मचा रहा है जवानी तो इसलिए हमने इस देश में वर्णाश्रम धर्म बनाए थे यानि शूनने से बारा वर्ष तक बाला वस्था होगी बस खेलना शरीर और दिमाग का विकास बारा से चौबीज ब्रह्म चर्य है ये खुद को अनुशासित करने का समय है शरीर और मन में डिसिप्लिन लाने का उर्जाओं का विकास करके ये एक शक्तिशाली जीव बनने का और ग्यान पाने का चौबीज के बाद आप चुन सकते हैं अगर आप जीवन को साफ देख पाते हैं तो हर जहन्जट में पढ़ना ज़रूरी नहीं है तब आप चौबीज साल की उम्र में सन्यासी बन सकते हैं वरना आप शादी कर सकते हैं तो अगर आपने चौबीज में शादी की तो दो सौर चक्र यानि चौबीज साल बाद आप अर्तालीस के होंगे यानि आपके बच्चे 18 से 22 के बीच होंगे युवा हाथी की तरह वो चाहते हैं कि आप जगा छोड़ें पर वो कह नहीं सकते आजकल आधुनिक युग में हम बच्चों को दूर भेज देते हैं हम नहीं जाते हम उन्हें कहीं और भेज देते हैं इन अजीब स्थानों को आम तोर पर युनिवर्सिटी कहते हैं पर उन दिनो जीवन खेती के आसपासी घूमता था लोग घर छोड़के दूर नहीं जा पाते थे क्योंकि उनके जानवर और जमीन वहीं होती थी वो कहीं और जाकर नहीं जी सकते थे तो किसी को तो जाना था तो 48 साल के माता-पिता सन्यास ले ले लेते थे और अलग दो स्थानों के ओर चले जाते थे पती एक अलग आश्रम में जाता और पतनी अलग में अपनी आध्यात्मिक साधना के लिए बारा साल साथ की उमर में वो वापस आकर फिर से शादी करते थे आजकल वो बाहर नहीं जाते वो साथ ही रहते हैं और साथ साल में फिर भी शादी करते हैं नए आपको बारा साल दूर रहना चाहिए पहली शादी में शायद शरीर और मन के वेवस्ताएं आप पर हावी थी अब वो सब चीजें जा चुकी हैं बारा साल के आध्यात्मिक साधना के बाद आप एक बिलकुल अलग तरह के साथ वन प्रस्थ में चले जाते हैं यानि अपने जीवन का अंतिम हिस्सा वन में जीते हैं तो तब ऐसा होता था जब आप चाहते थे माता-पिता दूर हो जाएं वो हो जाते थे अब वो नहीं जाते वो चाहते हैं आप चले जाएं अगर आपने दुनिया में सफलता पाली है तो आप उनके चाहने से पहले ही जाना चाहेंगे पर अगर आप सफल नहीं हैं तो टकराव किसी कारण से अगर आप सफल नहीं हैं तो माता-पिता और बच्चों में टकराव स्वाभाविक है आपको ये समझना चाहिए कि भावनाओं के कारण कोई खुद को माता-पिता या बच्चा मानता है पर जीवन की स्थिती यही है मानो एक जवान हाथी और बड़ा हाथी इस बात को लेकर लड़ रहे हूँ कि किस की चलेगी पुरुष एक तरह से लड़ते हैं माहिलाएं दूसरी तरह से पर बुनियादी समस्या एक ही है आपको अपनी चलानी है और वो आपको ऐसा करने नहीं दे रहे तकराव होते रहेंगे जो बच्चे दूर रहते हैं वो हमेशा आपको प्यार करते हैं हाँ? हाया ना? जो बच्चे आपसे दूर रहते हैं वो हमेशा आपको प्यार करते हैं यही सही तरीका है अगर वो आपके साथ होते इसलिए नहीं कि आप बुरे हैं या वो बुरे हैं ये इसलिए है, क्योंकि आपको अपनी चलानी है और उन्हें अपनी, पर दोनों साथ रह रहे हैं, तो तनाव पैदा होगा तनाव तब नहीं होगा, जब आपके बच्चों में बढ़पन आ जाए अब समझे, आपने उन्हें बच्चपन में परिपक्व बना दिया है, तो वो बुज़ूर्गों के साथ काफी अच्छे से रह पाएंगे जब आप पिमार होते हैं, तब वो ठीक से बरताफ करेंगे, क्योंकि अब उन्हें देख भाल करने की भावना आ जाती है पर अगर आप तंदुरूस्थ हैं और वो भी, तो दूरी रखना बहतर है, हाँ तो ये कोई नई समस्या नहीं है, मुझे विश्वास है, गुफाओं में रहने वाले, जवान और बुज़ूर्ग लोगों के बीच भी यही समस्या रही होगी क्योंकि बुज़ूर्ग खुद को बुज़ूर्ग नहीं मानते हैं, और युवा खुद को युवा नहीं, बलकि हर काम करने लाइक बड़ा मानते हैं, तो कुछ न कुछ, होता रहेगा इसे कैसे संभाला जाएं? तरीका ये है कि बुज़ूर्ग पीछे हटते जाएं और युवा उनकी जगा लेते जाएं बात सिर्फ ये है कि बुज़ूर्गों को बुद्धी और अनुभव दिखाते रहना होगा, ताकि युवा बुज़ूर्गों की कीमत समझ जाएं ऐसा नहीं हुआ, तो युवा आपकी इज़त नहीं करेंगे और बुरा बरताव करेंगे तो ये चीज़ आपको उम्र बढ़ने के साथ सीखनी होगी, आप में जीवन की समझ और परक है, जो उन्हें अभी नहीं हैं, इसलिए वो आपका सम्मान करेंगे तब आप एक ही स्थान में रह सकते हैं, फर्स्ट फ्लोर पे समझदारी से आप उन्हें ग्राउंड फ्लोर पर रहने दें और खुद फर्स्ट फ्लोर पर रहें, आपको सम्मान मिलेगा अगर आपने सम्मान लाएक कुछ नहीं है, और आपने बस अपनी समस्याएं और बकवाज जाहिर की हैं, तो वान प्रस्ट ठीक है मैं जानता हूँ, आपको ये सुत्तर की उमीद नहीं थी, पर मैं क्या करूँ? मैं कोई नेता नहीं हूँ, जो सही चीजें बोलूँ, मैं वही कहूँँगा, जो सच है मैं कोई नहीं है